इंटरनेशनल ग्रेन्स काउंसिल आईजीसी ने अपनी नवीनतम रिपोर्ट में 2023 से 24 सीजन के दौरान चावल का उत्पादन विश्व स्तर पर घटकर इक्यावन दशमलव एक शून्य करोड़ टन पर सिमटने की संभावना व्यक्त की है, जो पिछले अनुमान बावन दशमलव एक शून्य करोड़ टन से एक करोड़ टन तथा 2022 से 23 सीजन के अनुमानित उत्पादन इक्यावन दशमलव चार शून्य करोड़ टन से 30 लाख टन कम है। इससे पूर्व चावल का वैश्विक उत्पादन 2021 से 22 के सीजन में भी इक्यावन दशमलव चार शून्य करोड़ टन तथा 2020 से 21 के सीजन में पचास दशमलव नौ शून्य करोड़ टन आंका गया था। आईजीसी की रिपोर्ट के मुताबिक चावल का वैश्विक कारोबार भी 2022 से 23 सीजन के 510 लाख टन से गिरकर 2023 से 24 के सीजन में 500 लाख टन पर सिमटने की संभावना है, जबकि इसकी मात्रा 2021 से 22 में 560 लाख टन एवं 2020 से 21 में 510 लाख टन दर्ज की गई थी। काउंसिल ने चावल की वैश्विक खपत 2022 से 23 सीजन के बावन करोड़ टन से घटकर 2023 से 24 के सीजन में इक्यावन दशमलव आठ शून्य करोड़ टन रह जाने की संभावना व्यक्त की है, मगर यह खपत कुल वैश्विक उत्पादन से 70 लाख टन ज्यादा होगी, इसलिए चावल के वैश्विक बकाया स्टॉक में कमी आ जाएगी। चावल के प्रमुख निर्यातक देशों में Bharat, Thailand, Vietnam, Pakistan, Myanmar, America एवं कंबोडिया आदि शामिल हैं। इसके शीर्ष उत्पादक देश चीन, भारत, बांग्लादेश, इंडोनेशिया एवं थाईलैंड हैं। भारत दुनिया में चावल का सबसे प्रमुख निर्यातक एवं दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। आईजीसी ने 2023 से 24 के सीजन में चीन तथा कुछ निर्यातक देशों में चावल का अधिशेष स्टॉक घटने की संभावना व्यक्त की है। इसके अलावा भारत से चावल का निर्यात घटने का अनुमान लगाया है, जबकि अन्य निर्यातक देशों से शिपमेंट बढ़ने की उम्मीद की गई है। मालूम हो कि भारत से गैर बासमती सफेद चावल तथा 100 प्रतिशत टूटे चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा हुआ है। Bureau report, market times TV.